नमस्क्रार आप देखरे हैं नेक्स्रेंस प्रीच्वल आपके साथ मैं हूं रीना राहु दोश जोतिश शास्त्र में एक ऐसा दोश है जो व्यक्ति के जीवन में विभिन प्रकार के परिशानिया ला सकता है जब राहु क्रह किशी अशुप स्थिती में कुनलिक में होता है यह दोश उत्पन होता है इस दोश के करण वेक्ति को शाररिक मांसिक और आर्थी परिशानियों का सामना करना पड़ता है यह दोश को दूर करने के लिए जोतिश में विभिन उपायदी सुझाए गए हैं जिने अनुसरन करने से इन दोशों से मुक्ति पाई जा सकती है शोमवार और शनिवार के दिन शिवलिंग पर जल चड़ाने से राहू की नकरात्म पुर्भाव को कम किया जा सकता है इसके साथ शिवलिंग पर काले तिल भी अर्पित किये जा सकते हैं इसके अलावा अम राहम रहवे नमा मंत्र और आप जाब करने से भी राहु रोषको कम कर सकते हैं इस मंत्र का जाब सुमवार और शेनिवार को 108 बार करना चाहिए इससे राहु के आश्यु प्रभाव को दूर किया जा सकता है इसके अलावे आप राभू यान्त्रू कुछ अपने घर में स्थापत कर सकते हैं और उसपर रोज्वाना तिलक लगाना लाबगवायक होता है राहू के प्रभाव को कम करने के लिए नहाने के पानी में कुछ मिलाकर नहाना भी लाबदायक होता है भूखे लोगों को खाना देना विशे इस रूप से दलित और गरीबों को राहू को प्रसंद करता है बुद्वार से लेकर साथ दिन तक काले गुद्टे को रोटी खिलाने से राहू के प्रकॉब भी कम होता है इसके झालावर राहू दोश निवारन के लिए तिल और लोंख़दान भी आकार करुंधा तो उशक को दूर करने के लिए नीला और काला वस्तिर पहना भी लाबदायक होता है पीपर और बर्गत का पेड़ लगाना और उसके सेवा करना भी राखु दोश को दूर करने में मदद करता है अगर आपको हमारी जान करें अच्छी लगी हो तो कमेंट करकर ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे आने वाले वीडियो उसके ब्रेट पानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ इवा लाइक बिदाना ना भूले